तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं कि Paytm Se Bank Account Ko Remove Kaise Kare. आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने पेटीएम में दो बैंक अकाउंट ऐड किया है, एक है बैंक ऑफ बड़ौदा का और दूसरा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। तो यहाँ पर मुझे एक बैंक यहाँ से रिमूव करना है पेटीएम अकाउंट से, बैंक ऑफ बड़ौदा को, है ना। तो यहाँ से पेटीएम अकाउंट से बैंक को रिमूव करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको पेटीएम का एप्लीकेशन यहाँ से ओपन कर लेना होगा, है ना। तो चलिए हम पेटीएम का एप्लीकेशन यहाँ से सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, प्रोफाइल फ़ोटो, कोने में यहाँ पर ऊपर आपको बैंक को रिमूव करने के लिए प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक कर देते हैं। प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यूपीआई पेमेंट सेटिंग, आपको सिंपली इसी पर कर देना है क्लिक। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं यूपीआई पेमेंट सेटिंग पर। यूपीआई पेमेंट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने दो बैंक यहाँ पर ऐड किया है पेटीएम अकाउंट में, एक है बैंक ऑफ बड़ौदा और दूसरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, है ना। तो यहाँ पर मुझे एक बैंक को यहाँ से रिमूव करना है। तो चलिए हम यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा को रिमूव करना है। तो यहाँ पर जिसको आपको रिमूव करना है उस पर एक बार क्लिक कर देना है इस तरह से। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर थ्री डॉट, आपको थ्री डॉट पर कर देना है क्लिक। तो चलिए हम थ्री डॉट पर क्लिक कर देते हैं। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिमूव अकाउंट, है ना। आपको सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है। चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यस पर क्लिक कर देना है। यस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा देर प्रोसेसिंग चलेगा। प्रोसेसिंग चलने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पर बैंक अकाउंट रिमूव हो चुका है। अगर मुझे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पर रिमूव करना है तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से यहाँ पे आपको ऊपर थ्री डॉट देखने को मिलेगा। ऊपर यहाँ पर आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद रिमूव अकाउंट पर क्लिक कर देना है। यस पर क्लिक कर देना है। यस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का भी बैंक यहाँ से रिमूव हो चुका है। यहाँ पर मेरे पेटीएम अकाउंट में एक भी बैंक नहीं बचा है, है ना। तो आप इसी तरह से पेटीएम अकाउंट में बैंक ऑफ बड़ौदा या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किसी भी बैंक को आप रिमूव कर सकते हैं, वो भी आसान तरीके से, है ना। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो भाई इसे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.